Welcome to INEXT exam. आज है 8 अक्टूबर 2022 और 8 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कपास दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्राकृतिक फाइबर के रूप में कपास के उपयोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के विश्व कपास दिवस यानी कि वर्ल्ड कॉटन डे की थीम क्या है? Weaving a better future for cotton. क्या है? Weaving a better future for cotton. अच्छा, 1 अक्टूबर को अभी अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को ही स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। अच्छा, स्वच्छ भारत दिवस, तो इस बार भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे घोषित किया गया है? इंदौर को। अच्छा, एक क्वेश्चन और मैंने आपको बताया था, भारत का सबसे स्वच्छ राज्य किसे घोषित किया गया? इस क्वेश्चन का आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। भारत का सबसे स्वच्छ राज्य किसे घोषित किया गया है? वीडियो पॉज करके इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। अच्छा, अभी 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। तो अक्टूबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कैप्टन इब्राहिम ट्राओरे किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए? तो अभी कैप्टन इब्राहिम ट्राओरे बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं कैप्टन इब्राहिम ट्राओरे।
अब ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। तो ये है मैप में बुर्किना फासो। बुर्किना फासो की कैपिटल क्या है? ओगाडोगो। इसकी करेंसी क्या है? West African franc. और अब इसके नए राष्ट्रपति चुने गए हैं कैप्टन इब्राहिम त्रोरे। अच्छा, अभी जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। माली की सेना ने कर्नल अब्दुलाय माइगा को अपना अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त किया। विलियम रूटो ने केन्या के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। जेम्स मारेप ये पपुआ न्यू गिनी के नए प्रधानमंत्री बने हैं और बजराम बेगज ये अल्बानिया के नए राष्ट्रपति बने। तो ये अभी नए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री बने हैं, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी किशोर कुमार पोलुदासु को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं किशोर कुमार पोलुदासु और इन्हीं को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का नया एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया। अच्छा, अभी यूएपीए ट्रिब्यूनल के पीठासीन अधिकारी दिनेश कुमार बनेंगे। दिनेश कुमार कौन है? ये दिल्ली हाईकोर्ट के जज हैं। Bank of India mutual fund के सीईओ मोहित भाटिया बने। संजीव किशोर ने महानिदेशक आयुध के रूप में पदभार ग्रहण किया है। भारत निर्वाचन आयोग ने पंकज त्रिपाठी को अपना नेशनल आइकन घोषित किया है। अच्छा, संदीप कुमार गुप्ता ने गेल के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला। अच्छा, कल मैंने आपको फायर वोल्ट के बारे में बताया। फायर वोल्ट ये एक स्मार्ट वॉच बनाने वाली कंपनी है। इसने अभी अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे घोषित किया है? इस क्वेश्चन का भी आंसर आप वीडियो को पॉज करके नीचे कमेंट बॉक्स में लिखो। जितने भी क्वेश्चन मैं बीच बीच में आपसे पूछता हूं, आप वीडियो को पॉज करो और नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखो। तो आप बताओ फायर वोल्ट की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की टेलीकॉम कंपनी ऑप्टस साइबर हमले की चपेट में आई है? तो ऑप्टस ये ऑस्ट्रेलिया की एक टेलीकॉम कंपनी है और अभी ये साइबर हमले की चपेट में आई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस साइबर हमले में 1.2 मिलियन ग्राहकों की व्यक्तिगत जानकारी लीक हुई है। तो ऑप्टस ये ऑस्ट्रेलिया की एक टेलीकॉम कंपनी है और 1.2 मिलियन ग्राहकों की जानकारी लीक हुई, यानी कि ऑस्ट्रेलिया में लगभग 40% ग्राहकों की पर्सनल इंफॉर्मेशन लीक हो गई है। अब ऑस्ट्रेलिया, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। अभी ऑस्ट्रेलिया के पूर्व बॉक्सिंग विश्व चैंपियन जॉनी फैमचॉन का निधन हुआ।
ऑस्ट्रेलिया में होने वाले पिच ब्लैक अभ्यास में भारत शामिल हुआ है। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने देहरादून में नौवीं आर्मी टू आर्मी स्टाफ वार्ता आयोजित की है। नासा ने ऑस्ट्रेलिया के स्पेस पोर्ट से पहला रॉकेट लॉन्च किया है। अच्छा, फातिमा पेमान ऑस्ट्रेलिया संसद में हिजाब पहनने वाली पहली मुस्लिम महिला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अरुण बाली का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो अरुण बाली ये एक अभिनेता थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये थे अरुण बाली, ये एक अभिनेता थे और अभी इनका निधन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा कहाँ आयोजित की जाएगी? तो अभी नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा आयोजित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस, आपने कर्क रेखा का नाम सुना होगा। कर्क रेखा क्या है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। मकर रेखा ये क्या है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। तो कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मकर रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इन दोनों रेखाओं के बीच में जितने भी देश पड़ते हैं इन देशों पर सनलाइट सबसे ज्यादा पड़ती है, सूर्य का प्रकाश सबसे ज्यादा इन देशों पर पड़ता है। तो इसी सूर्य के प्रकाश को यूज करने के लिए, इस प्रकाश को सोलर एनर्जी के रूप में यूज करने के लिए ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन बना और इसकी पांचवी सभा अभी नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने क्रू फाइव मिशन लॉन्च किया है? तो अभी स्पेस एक्स ने क्रू फाइव मिशन लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। क्रू फाइव मिशन के तहत चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा जाएगा। अब ये जो चार अंतरिक्ष यात्री हैं, जिसमें दो अमेरिका के हैं, एक जापान का है और एक रसिया के हैं, तो इस तरह से इन चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा जाएगा। और ये मिशन किसने लॉन्च किया है? स्पेस एक्स ने। स्पेस एक्स ये एलॉन मस्क की कंपनी है, इसके सीईओ हैं एलॉन मस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की है? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश में तीन महिला बटालियन का गठन किया जाएगा। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष।
अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला। उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया है। फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग केसेस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने 2022 में तेल अवीव ओपन का खिताब जीता है? तो अभी नोवाक जोकोविच ने मारिन सिलिच को हराकर 2022 तेल अवीव ओपन टेनिस खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, टेनिस की बात है तो अभी कोरियाई ओपन टेनिस में पुरुष एकल खिताब योशिहितो निशियोका ने जीता। ये कहाँ की है? ये जापान की है। अच्छा, 2022 स्विस ओपन खिताब कैस्पर रूड ने जीता। 2022 विंबलडन पुरुष एकल खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता। चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी नोवाक जोकोविच बने हैं। और सर्बिया ओपन टूर खिताब एंड्री रूबलेव ने जीता है। ये कहाँ के हैं? ये रूस के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड में अमेरिका का प्रतिनिधित्व कौन करेंगे? तो एक इंडो अमेरिकन है डॉक्टर विवेक मूर्ति। ये अभी डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड में अमेरिका की तरफ से प्रतिनिधित्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं डॉक्टर विवेक मूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिबी जॉर्ज किस देश में भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए हैं? तो अभी सिबी जॉर्ज जापान में भारत के अगले राजदूत अपॉइंट किए। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये हैं सिबी जॉर्ज। ये 1993 बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस के अधिकारी हैं और अभी ये जापान में भारत के अगले राजदूत अपॉइंट हुए हैं। अब जापान, तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Fumio Kishida. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने कहा तीन मानव रहित रिमोट नियंत्रित हथियारबंद नावों का परीक्षण किया? तो अभी डीआरडीओ ने महाराष्ट्र के पुणे में तीन मानव रहित रिमोट नियंत्रित हथियारबंद नावों का परीक्षण किया? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation. इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? Doctor Samir V Kamat. कौन है? Doctor Samir V Kamat. Next question है, हाल ही में राष्ट्रीय खेल 2022 में अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता है? तो आपको पता है अभी गुजरात में राष्ट्रीय खेल 2022 चल रहा है, यहाँ पे अंतिम पंघाल ने तिरपन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार फ्रांस की लेखिका एनी एनॉक्स को दिया गया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। ये हैं फ्रांसीसी लेखक एनी एनॉक्स और इनको 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार कैसे मिलेगा? तो कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं युन किंग टैंग, इनको 2022 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ध्यान रखना, कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं युन किंग टैंग, इनको 2022 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिलेगा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार किसने जीता है? तो जर्मनी की पूर्व चांसलर एंजेला मर्केल ने संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार जीता, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक के रूप में कौन सा देश उभरा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना।
आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.